सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं सारे लोग? यार आप लोगों ने gate 23 का एग्जाम दिया होगा, वेदर आप किसी भी ब्रांच से हो, सिविल, मैकेनिकल, ईसी, इलेक्ट्रिकल, आप लोगों के अंदर अभी बहुत ज़्यादा क्यूरोसिटी होगी, एक्साइटमेंट होगा कि क्या answer key release होने वाली है और उस answer key के अकॉर्डिंग आपके कितने मार्क्स होने वाले हैं। तो GATE Adda247 की टीम आप लोगों के लिए पूरे टाइम अवेलेबल रहने वाली है। वेदर ये हो कि आप कैसे मार्क्स कैलकुलेट करोगे, वेदर ये हो कि आप कैसे चैलेंज करोगे अगर कोई भी क्वेश्चन गलत हो गया है तो, वेदर आपको इस, इस कर, इस क्वेश्चन का करेक्ट सॉल्यूशन कैसे मिलेगा, क्या ये क्वेश्चन सही है, ये सारे सारे चीज़ों के ऊपर हम आपसे बात करने वाले हैं। तो ये जो सेशन होने वाला है सर, आ, मैं आपसे जानना चाहता हूँ ये सेशन किस चीज़ के बारे में है आज का सेशन?
आ, सर आज का सेशन इस बारे में है कि अगर आपको लगता है कि आप किसी क्वेश्चन जो gate में दिया हुआ है उसका आंसर डिफरेंट होना चाहिए और आप उसे चैलेंज करना चाहते हैं, तो ये उसकी प्रोसेस को समझा रहा है कि आप उससे किस तरह चैलेंज करेंगे, क्या प्रोसेस रहेगी, किन बातों को आपको ध्यान रखना है, इन सारी बातों के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं।
हेलो एवरीवन, तो देखो आप जानते हैं कि gate exam में एक दो मार्क्स भी बहुत ज़्यादा मैटर करते हैं, ठीक है ना। तो अगर मान लो आपको लगता है कि कोई क्वेश्चन आपने न- किया हुआ है, आपने सॉल्व किया, आंसर निकाला, और अभी हम बताएंगे कि क्या प्रोसीजर है, क्या अभी आपको क्या रेफरेंस लेना पड़ेगा, किस तरह से दिखाना पड़ेगा। चैलेंज करने के लिए आपको पूरे सबूत के साथ चलना पड़ता है और एक प्रॉपर प्रोसीजर फॉलो करना पड़ेगा।
पूरे सबूत के साथ जाना पड़ेगा।
बहुत सारी मेहनत की है प्रतीक सर ने अभी, तो ठीक है, अभी वन बाय वन आपको सारी चीज़ें एक्सप्लेन कर देते हैं।
ठीक है, तो रुद्र सर मैं चाहूंगा कि आप स्टार्ट करिए और मैं आ, बताते जाइएगा कि कैसे कैसे जब भी चैलेंज करना है एक क्वेश्चन को, क्योंकि सारे लोग रहेंगे तो वो रहेगा थोड़ा सा। तो मैं चाहता हूं कि आप एक बार बताइए कि एक स्टूडेंट को जब भी चैलेंज करना रहेगा, क्योंकि देखिए जब भी चैलेंज का ऑप्शन आता है तो सडनली ऐसा होता है कि थोड़ा सा टाइम मिलता है और उसके बाद चैलेंज करने का विंडो क्लोज हो जाता है।
हम्म, हाँ, मतलब फाइव टू सेवन, ट्वेंटी टू से ट्वेंटी सेवन के अराउंड, के अराउंड रखा है।
हाँ, 27 तक। तो कई बार तब तक आप रेफरेंस ही सर्च करते रह जाते हो क्योंकि आपको पूरा बुक गो थ्रू करना है करके।
पूरा बुक
तो इसीलिए हम लोगों ने ये वीडियो बनाया। तो मैं चाहता हूँ कि एक बार स्टूडेंट्स को 5 मिनट के अंदर हम लोग एक्सप्लेन करते हैं ताकि इन लोगों का भी टाइम बहुत ज्यादा वो ना हो।
देखिए, तो सर देखिए, सबसे पहले तो आपको अपना लॉगिन आईडी, आप अपना लॉगिन और आईडी डाल के अपना, अ, वो खोल लेना है, ठीक है। फिर आप यहाँ पे जब क्वेश्चन में देखो कि देखिए आपको कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट पे ये ध्यान रखना है, इस बारे में ध्यान दीजिए कि देखिए यहाँ पे आपके पास में आपको सबसे पहले तो क्वेश्चन को select the question number exactly as provided in the PDF file of the question paper uploaded on the GATE 2020 website, note that in the your response sheet. देखिए एक बात आप हमेशा ध्यान रखिए कि आपके जो रेस्पॉन्स शीट में आपका क्वेश्चन पेपर है ये उसके बारे में बात नहीं कर रहे हैं, जो इन्होंने अपने ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर अपना जो gate का पेपर निकाला होगा ये उसकी बात कर रहे हैं। ये ध्यान रखिएगा कि ऐसा हो सकता है कि क्वेश्चन नंबर जब आप चूज करने जाएं तो वो डिफर, डिफरेंट, डिफरेंट हो जाए आपके में और उनमें, ठीक है। Please note that each question has to be contested separately, यानी हर क्वेश्चन को अगर जिन जिन क्वेश्चन पे आपको डाउट है या आप उन पे उस पे ऑब्जेक्शन उठाना चाहते हैं वो सब क्वेश्चन अलग-अलग को आपको कॉन्टेस्ट करने पड़ेंगे।
थर्ड जो टॉपिक है कि जस्टिफिकेशन फॉर द चैलेंज, कि आपको सबसे पहले देखिए यहाँ पे दो बातें ध्यान रखनी है। आपको अपना जस्टिफिकेशन भी देना पड़ेगा कि आपको क्यों लगता है ऐसा कि ये क्वेश्चन गलत है, और इसमें आप मैक्सिमम 500 वर्ड्स का यूज़ कर सकते हो। दूसरा आपको उसके लिए प्रूफ भी देना पड़ेगा। तो यहाँ पे दो बातें हैं जिसका आपको बहुत ही ध्यान रखना पड़ेगा कि provided suitable explanation justification for each contest in the justification for the contest box. Next point है upload a single PDF file as a supporting document for each contest. देखिए सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट का मतलब क्या है कि आपके नोट्स नहीं है यहाँ पे। सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट का मतलब है कि जो स्टैंडर्ड बुक्स हैं या कोई आपके पास में स्टैंडर्ड कोई पेपर है, वहाँ का आपको उसकी कट, वो पेज नंबर, उसकी फोटो खींच के उसे पीडीएफ में कन्वर्ट करके फिर आपको अपलोड करना पड़ेगा। इस बात का ध्यान रखिएगा कि ये आपके पास में स्टैंडर्ड डॉक्यूमेंट होने चाहिए। फिर देखिए आपके पास में अभी तक ये जो हम प्रोसेस बता रहे हैं ये पिछले साल GATE की प्रोसेस है। अभी कल से आप अपना यहाँ पे ऑब्जेक्शन उठा पाएंगे, तो कल से अभी तक जो लास्ट ईयर तक जो फीस थी वो 500 रुपीज़ आपके पास में पर क्वेश्चन थी, यानी पर कंटेस्ट थी। Applicant must pay 500 to contest and challenge each answer key for smooth payment, preferably use net banking. ये मीडियम बता रहे हैं कि आप किस मीडियम के थ्रू इनको पेमेंट करें। नेक्स्ट है आपके पास में payment for each contest need to be done separately for each contest there will be a unique valid transaction ID with successful payment. वही बात है कि हर क्वेश्चन अलग तरह से आपका ऑब्जेक्ट किया जाएगा, आप अलग तरह से चैलेंज करेंगे, उसका हर एक क्वेश्चन का आपको 500 रुपये देना पड़ेगा, उसकी खुद की एक ट्रांजेक्शन आईडी होगी और सब उसके बारे में बात होगी, ठीक है। देखिए नेक्स्ट बात कि challenge which be proceed only after the successful payment of the contest fees received at GOAPS, यानी पैसे मिलने के बाद बात होगी। In case of unsuccessful contest the fees is non refundable, कि अगर आपके पास में अनसक्सेसफुल कंटेस्ट होगा, यानी देखिए इसका क्या मतलब है कि आपको लगा कि ये क्वेश्चन गलत है और आपने जब उसे दिया GATE को कि ये गलत है और उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया कि हाँ हमसे गलती हुई है, तो आपको पाँच सौ रुपये रिफंड कर देंगे। अगर उन्हें लगता है कि नहीं, उन्होंने जो क्वेश्चन दिया है और उसका जो आंसर है वो बिल्कुल सही है, तो आपके पाँच सौ रुपये नॉन रिफंडेबल हैं। यानी जब आप चैलेंज कर रहे हैं, देखिए ये उन्होंने इसलिए किया है कि ज़बरदस्ती हर क्वेश्चन पे भीड़ ना बढ़े और आप वो आंसर ही ना दे पाए, तो जब केवल वही जो वैलिड प्रूफ के साथ होगा वही आंसर दे पाएगा, उसी के पैसे वापस मिलेंगे। लेकिन जिनके, जिन क्वेश्चंस पे आपके पास में ये कि GATE का आंसर बिल्कुल सही है उसके पैसे नहीं मिलेंगे। तो किसी भी क्वेश्चन को पहले पूरा तरह से चेक करने के बाद ही आप उसे ऑब्जेक्शन के लिए चैलेंज करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, for a successful challenge that is approved by GATE 2000 committee, candidate will receive a full refund of contest challenge fees for that particular challenge. यानी आपने अगर पांच क्वेश्चन पे दिया और उन्होंने एक को एक्सेप्ट किया तो चार के पैसे नहीं मिलेंगे, एक के पैसे मिलेंगे, ये बात भी ध्यान रखिएगा।
ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आपको डिक्लेरेशन देना है, जहाँ पे आप इसे पढ़ते हो, फिर यहाँ पे एक्सेप्ट करते हो, फिर ये कंटेस्ट आंसर की, जैसे ही आप लॉगिन आईडी करते हो तो जहाँ से आपने एडमिट कार्ड डाउनलोड किया होगा, जहाँ से आपने अपनी आंसर शीट को देखा होगा और रिस्पॉन्स शीट को देखा होगा, वैसे ही यहाँ पे कंटेस्ट आंसर की होगा, इस पर आपको क्लिक करना होगा। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके पास में इस तरह से एक विंडो ओपन होगी, जहाँ पे ये लिखा होगा कि पाँच सौ रुपये अभी तक अगर यही प्राइस रहती तो यही बात है। यहाँ पे लिखा होगा कि आपको जस्टिफिकेशन देना पड़ेगा, मैक्सिमम 500 वर्ड्स में देना पड़ेगा, ये पॉइंट ध्यान रखिएगा। कि आपको अपनी यहाँ पे एनरोलमेंट आईडी दिखेगी, यहाँ पे नेम ऑफ द कैंडिडेट दिखेगा, फिर देखिए पेपर दिखेगा कि कौन सा पेपर था आपका, पेपर वन पेपर टू, ठीक है। जैसे मैकेनिकल इंजीनियरिंग का पेपर था तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग का पेपर होगा। फिर यहाँ पे सब पेपर सेक्शन, सब पेपर में यानी एप्टीट्यूड आपका इंजीनियरिंग, कोर इंजीनियरिंग या जर्नल बात जो इंग्लिश वगैरह, इंग्लिश का जो पेपर आता है। क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर वही क्वेश्चन नंबर जो GATE ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे जो पेपर अपलोड किया वो, ना कि आपका क्वेश्चन पेपर का क्वेश्चन नंबर होगा, ये ध्यान रखिएगा। फिर क्वेश्चन नंबर सेलेक्ट करेंगे आप यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर सेलेक्ट करने की ये इस तरह से दिखेगा, जैसे मैकेनिकल इंजीनियरिंग का पेपर, सब, सब paper, number of question, question number ये। अब ये वही पे क्वेश्चन होना चाहिए। यहाँ आप अपना जस्टिफिकेशन टाइप करेंगे जो आपको लगता है कि ऐसा होना चाहिए। फिर उसके रिगार्डिंग आपको यहाँ पे एक सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट, जहाँ पे एक स्टैंडर्ड बुक का आपको पेज या कोई भी जो प्रोसेस है जहाँ से आपको लगता है कि ये सही जस्टिफिकेशन है, वो यहाँ पे सपोर्ट की तरह देना पड़ेगा, अपलोड करना पड़ेगा, ठीक है। और जब आप ऐसा अपलोड कर देंगे, यहाँ पे ऐड कर देंगे, तो यहाँ पे आपको सबमिट करना पड़ेगा, पे करना पड़ेगा और फिर आपको ये हो जाएगा। तो ये प्रोसेस है। आइए सर।
तो, आ, तो थैंक यू रुद्र सर, जो आपने, क्योंकि मेरे को ऐसा लगता है कि इस पॉइंट ऑफ टाइम पे स्टूडेंट के लिए हर एक वो इन्फॉर्मेशन इंपॉर्टेंट है जिससे वो एक एक मार्क्स चुरा पाए, ठीक है।
हाँ जी।
क्योंकि सर एक भी नंबर बहुत ज़्यादा बड़ा रोल प्ले करता है जब हम हायर एंड पे रैंक्स को देखते हैं कि भाई दो रैंक के बीच में, फर्स्ट सेकंड के बीच में कितना डिफरेंस है, ऐसे हाँ पॉइंट थ्री थ्री का डिफरेंस है, तो बहुत ज़्यादा रोल प्ले करता है।
हम्म, पॉइंट थ्री थ्री का
तो रुद्र सर, ये आपने जो पूरा प्रोसीजर बताया है, इसके लिए सबसे पहले स्टूडेंट को GATE की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना होगा एंड वहाँ से आपने पूरा प्रोसीजर एक्सप्लेन कर
हम्म, हम्म, जी सर। हम्म, कि लॉगिन आपको लॉगिन करना पड़ेगा और फिर वहाँ से हम्म, हम्म, हाँ।
और उसके बाद कॉन्टेस्ट चैलेंज आ जाए, मतलब जनरली फ्लैश होने लग जाता है कि चैलेंज या कॉन्टेस्ट आंसर की करके।
हाँ, हाँ, हाँ।
तो गाइज आई होप आप लोगों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंच गई होगी। ऐसे बहुत सारे वीडियो हम आप लोगों के लिए लाने वाले हैं कि अगर आप 23 दिए हो और ऐसा नहीं है कि अब अब आप हमारे स्टूडेंट नहीं रहे, तो ऑब्वियसली हम आपके लिए बहुत सारे ऐसे सपोर्टिंग वीडियो लाएंगे जिनको देख के आप अपने बिल्कुल शॉर्ट वीडियोस होंगे, ताकि आप ना अपनी सारे डाउट्स को क्लियर कर पाओ कि यार ये चीज़ कैसे करनी है। तो बिल्कुल टू द पॉइंट बात करेंगे और खत्म कर देंगे, ठीक है। तो thank you guys, thank you so much. मिलता है आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.
Bye bye.